Hi guys, Sanjay Singh here from MystockMoney. Guys, आज के वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं आरएसआई के बारे में। सो, आरएसआई के ऊपर आप लोगों ने बहुत सारे वीडियोस देखे होंगे यूट्यूब के ऊपर, जहां पर आप लोगों को बताया जाता है कि आरएसआई को यूज कैसे करना है। सो, आज हम लोग कुछ ऐसे टॉपिक पे बात करने वाले हैं। I don't think कि आप लोगों को यूट्यूब पे ये वाला वीडियो मिलने वाला है। सो, इस वीडियो को ध्यान से देखिएगा, आप लोगों का आरएसआई को यूज करने का नजरिया बिल्कुल चेंज हो जाएगा इस वीडियो के बाद में। गाइस, इस टॉपिक को समझने के लिए ये वीडियो आपको पूरा देखना पड़ेगा, तो वीडियो को स्किप किए बिना पूरा देखिएगा। तो अगर हम लोग बात करें आरएसआई के अंदर, आरएसआई की वैल्यू जो होती है वो होती है हंड्रेड से जीरो के बीच में। तो आरएसआई जो ट्रेवल करता है वो हंड्रेड टू जीरो के बीच में ट्रेवल करता है। इसलिए मोस्टली टाइम पर हम लोग देखते हैं कि आरएसआई की जो वैल्यू होती है वो फोर्टी सिक्सटी के बीच में ज्यादा ट्रेवल करती है। और मोस्टली लोग आरएसआई को किस तरीके से यूज करते हैं, सिक्सटी के ऊपर जब ये निकलता है तो वो लोग इसको बाय करते हैं। और कुछ लोग इस तरीके इसको इस तरीके से भी यूज करते हैं, अगर आरएसआई के एट्टी के ऊपर निकलेगा तो वो लोग इसे ओवर बाउट एरिया समझते हैं। सिमिलर टाइप से अगर आप नीचे की तरफ देखोगे, नीचे की तरफ उनका रेंज होता है फोर्टी, फोर्टी के नीचे अगर आरएसआई जा रहा है इसका मतलब है कि वहां पे एक अच्छा शॉर्ट बनता है। और कुछ लोग इसको इस तरीके से यूज करते हैं, अगर ट्वेंटी के नीचे जाएगा आरएसआई, तो अगर आरएसआई ट्वेंटी के नीचे जा रहा है तो वहां पर ये लोग क्या करते हैं, इसे ओवरसोल्ड एरिया समझते हैं, ठीक है। और ये एरिया जो होता है उनके लिए ओवरबाउट एरिया होता है। सो गाइस, आज के वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं आरएसआई की रेंज शिफ्टिंग के बारे में, और ये क्यों इतनी इंपॉर्टेंट है इंट्राडे ट्रेडिंग के लिए, उसको हम लोग समझेंगे। सो गाइस, आज के वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं आरएसआई की रेंज शिफ्टिंग के बारे में। सो आप लोगों को शायद आरएसआई को किस तरीके से यूज करना है ये तो आपको पता है कि ओवरबाउट एरिया कौन सा होता है, ओवरसोल्ड एरिया कैसा कौन सा होता है। लेकिन अगर मैं आपको बताऊं कि आरएसआई के अंदर एक ऐसा एरिया होता है जहां पर आप लोग अगर बाय करोगे और सेल करोगे तो आपको बहुत स्पीड से मूवमेंट मिलने वाला है, तो वो कैसे होता है मैं आपको दिखाता हूं। जब हम आरएसआई का वैल्यू फोर्टी के आसपास में होता है, जब आरएसआई की वैल्यू फोर्टी से फिफ्टी तक ट्रेवल करती है, फिफ्टी वाला एरिया, जब आरएसआई की वैल्यू फोर्टी से फिफ्टी तक ट्रेवल करती है तो प्राइस कैसे मूव करती है। सपोज कीजिए यहाँ पे प्राइस किसी शेयर का हंड्रेड रुपीज है, अभी हंड्रेड रुपीज से हंड्रेड एंड फोर आने के लिए प्राइस, अगर जब आरएसआई फोर्टी के फोर्टी से फिफ्टी तक ट्रेवल कर रही है उस टाइम पे अगर सपोज कीजिए किसी स्टॉक का प्राइस हंड्रेड रुपीज है तो चार दिन लग रहा है उसको यहां से यहां तक में, यहां, यहां से लेके यहां तक आने में चार दिन लग रहा है उसको। कितना प्राइस ट्रेवल कर रही है, फोर रुपीज के आसपास में। लेकिन यही जब आरएसआई की वैल्यू फिफ्टी से सिक्सटी तक ट्रेवल करती है, अभी जब आरएसआई की वैल्यू फिफ्टी से सिक्सटी तक जा रही है, ये सिक्सटी वाला एरिया है हमारा, अभी जब यहां तक जाएगी प्राइस तब प्राइस किस तरीके से मूवमेंट करती है। अभी प्राइस है हंड्रेड एंड फोर रुपीज, ठीक है, यहां पर इसको लगा है चार दिन। अभी प्राइस जब फिफ्टी टू सिक्सटी ट्रेवल कर रही है आरएसआई के अंदर, तब प्राइस मूवमेंट किस तरीके से होता है, तब प्राइस में मूवमेंट जो होता है और ज्यादा फास्ट हो जाता है, ठीक है। और यहां पर प्राइस था वन जीरो फोर और यहां पर आ गया प्राइस आपका वन जीरो एट।
ठीक है, इंपॉर्टेंट चीज क्या है यहाँ पर, यहाँ पर चार दिन लग रहा था हम लोग को और यहाँ पर इसने सिर्फ तीन दिन लिया। तो ये एक इंपॉर्टेंट चीज है इसके अंदर। अभी इस चीज को हम लोग प्रैक्टिकली चार्ट पे भी देखेंगे कि किस तरीके से ये चीज मूव करती है। सो प्लीज वीडियो को एंड तक देखिएगा, बिना स्किप किए देखिएगा। मैं आपको यहाँ पर बताऊंगा किस तरीके से प्राइस जो है वो RSI की वैल्यू किस तरीके से शिफ्ट होती है। गाइस इसी टॉपिक को अभी हम लोग चार्ट पे समझते हैं। अभी जब हम लोग चार्ट पे इसे देखेंगे तो उस टाइम पे आपका और भी जो व्यू है वो क्लियर हो जाएगा कि किस तरीके से ये हम लोग यूज कर सकते हैं इसे। और सेम टाइम में अगर आप लोग यहाँ पे चार्ट पे अगर हम लोग देखें अभी, तो मैं आपको चार्ट पे दिखाता हूँ तो थोड़ा सा आपका व्यू क्लियर हो जाएगा। तो यहाँ अगर आप लोग देखोगे तो RSI की वैल्यू आपको देखने को मिलेगी। तो आपको RSI की वैल्यू जो है वो यहाँ कहीं देखने को मिलेगी। तो आपको यहाँ पे RSI की वैल्यू देखनी है इस एरिया के अंदर, ये एरिया आपका RSI की वैल्यू दिखाएगा, ठीक है, यहाँ पर। तो यहाँ आपको RSI की वैल्यू देखने को मिलेगी। तो ध्यान से थोड़ा सा देखिएगा इसे, मैं ये डिलीट कर देता हूँ फिर से। अभी देखो जब मैं यहाँ पे कर्सर लेके जा रहा हूँ तो वहाँ पे आपको RSI की वैल्यू दिख रही है। तो RSI की वैल्यू कितनी है इस कैंडल के ऊपर, इस कैंडल के ऊपर RSI की वैल्यू है 49 के आसपास में, 49.50 के आसपास में। और यहाँ से यहाँ तक प्राइस जब मूव करके आ रही तो RSI की वैल्यू कितनी होगी 45। और यहाँ पर अगर आप देखो तो RSI, RSI की वैल्यू कितनी दिख रही है हम लोग को 45.7। अभी अगर आप लोग यहाँ देखोगे तो RSI की वैल्यू 50 के आसपास में हो गई है। लेकिन यहाँ से अगर हम लोग प्राइस की बात करें तो प्राइस में मूवमेंट कितना आया 260 पॉइंट का। टाइम कितना लिया है 1 2 3 4 और 5 दिन का टाइम लिया है इसने। 5 दिन के टाइम के अंदर मूवमेंट कितना आया है 260 रुपीज का, ठीक है। अभी अगर हम लोग बात करें यहाँ पर इस कैंडल की अगर हम लोग बात करें, क्योंकि बीच में एक गैप अप ओपन हुआ था, तो सपोज करते हैं हम लोग कि प्राइस कहीं ना कहीं पे यहाँ पे कहीं पर आके सेटल होती। और अगर हम लोग बात करें अभी देखो, अगर आप यहाँ देखोगे तो RSI की वैल्यू कितनी देखने को मिल रही है हम लोग को 55 के आसपास में, ठीक है। हम लोग सपोज करें कि यहाँ पे 50 के आसपास में RSI थी, अभी 55 के आसपास में RSI है, और यहाँ तक आते आते RSI की वैल्यू कितनी होगी 60 के आसपास में, ठीक है। आपको RSI की वैल्यू देखो, मैं फिर से आपको बताता हूँ, RSI की वैल्यू आपको यहाँ देखने को मिलेगी, ठीक है। इस जगह पे आपको RSI की वैल्यू देखनी है, ठीक है। तो अभी आप देखोगे तो यहाँ आते आते RSI की वैल्यू कितनी देखने को मिल रही है हम लोग को इस कैंडल के ऊपर, ये जो कैंडल है इस कैंडल के ऊपर देखिए आप, इस कैंडल के ऊपर जब हम लोग देखिए तो 60 के आसपास, 61 के आसपास में RSI की वैल्यू है। प्राइस ने मूवमेंट कितना किया है 280 पॉइंट का, 287 पॉइंट का। टाइम कितना लिया इसके अंदर, अगर ये हम लोग गैप को भी काउंट कर लें तो आधा दिन ये मान लेते हैं हम लोग, 1 2 3, तो साढ़े तीन दिन का टाइम लिया। यहाँ पे इतना टाइम लिया था 260 पॉइंट मूव करने के लिए, 1 2 3 4 5 दिन। यहाँ पे कितना टाइम लिया, 1 2 3 दिन का टाइम लिया, ठीक है। अभी हम लोग 60 के ऊपर जब प्राइस निकल रहा है, अभी आप देखिए यहाँ पर ये कैंडल है हमारा, अभी जब 60 के ऊपर प्राइस निकल रहा है तो अभी RSI की वैल्यू कितनी दिख रही है हम लोग को, अराउंड 60 के आसपास में, 63 के आसपास में, सॉरी, ठीक है, 63 के आसपास में RSI की वैल्यू है। Then उसके ये 63 की वैल्यू इसलिए दिख रही है क्योंकि यहाँ पे क्लोजिंग से काउंट कर रहा है ये, ठीक है। तो यहाँ पे जब ये, यहाँ से जब ये कैंडल बनना स्टार्ट हुआ था, थोड़ा जूम करता हूँ इस कैंडल को, जब ये कैंडल बनना स्टार्ट हुआ था यहाँ पे तो 60 के आसपास में RSI की वैल्यू थी, ठीक है। अभी जब ये कैंडल यहाँ पर बनना क्लोज हुआ है तो RSI की वैल्यू हमको 63 दिखा रही है। तो सपोज यहाँ पर 60 की वैल्यू थी, अभी 60 से प्राइस यहाँ तक देखेंगे तो कितना मूव कर रहा है, 70। तो 60 टू 70 जब प्राइस ने मूवमेंट किया तो हमारा प्राइस कितना, जब RSI ने 60 टू 70 मूव किया हमारे प्राइस में कितना मूवमेंट आया, 347 पॉइंट का मूवमेंट आया, ठीक है। और टाइम कितना लिया इसने, 1 2 3, अगेन 3 दिन का टाइम लिया, यहाँ पर भी 3 दिन का टाइम लिया था, लेकिन प्राइस के अंदर मूवमेंट कितना आया था, 287 का। तो अभी अगेन 3 डेज के टाइम पीरियड के अंदर कितना मूवमेंट देखने को मिल रहा है हम लोग को, ऑलमोस्ट 100 पॉइंट ज्यादा का मूवमेंट देखने को मिल रहा है, 60-70 पॉइंट मूवमेंट ज्यादा देखने को मिल रहा है हम लोग को। सो 347 का मूवमेंट यहाँ पे हम लोग को देखने को, देखने को मिल रहा है। अभी अगेन हम लोग इस कैंडल की अगर बात करें तो यहाँ पे RSI की वैल्यू है 73 और इस कैंडल की अगर हम लोग बात करें तो यहाँ पर RSI की वैल्यू है 77 के आसपास में। अभी 2 दिन के कैंडल की अगर आप देखोगे तो 2 दिन के अंदर RSI ने कितना मूवमेंट दिया है, ऑलमोस्ट 500 पॉइंट का। तो यहाँ पर हम लोग को एक चीज क्लियर देखने को मिल रही है, जब भी RSI की वैल्यू 40 टू 50 की तरफ मूव करती है तो प्राइस थोड़ा स्लो मूव करता है, ठीक है। लेकिन जब 50 टू 60 RSI move करता है तो वहीं प्राइस के अंदर थोड़ा सा मूवमेंट थोड़ा फास्ट हो जाता है, और 60 टू 70 के अंदर मूवमेंट वो और ज्यादा फास्ट हो जाता है, और 70 टू 80 और ज्यादा मूवमेंट फास्ट हो जाता है। तो मोस्टली टाइम पे हम लोग क्या करते हैं, जब भी प्राइस 60 के आसपास आती है तो हम लोग सोचते हैं कि यहाँ पर प्राइस जो है वो और बाउट हो चुकी है, तो यहाँ पर हमको बाय नहीं करना है। एक्चुअल में अगर प्राइस वहां से अगर मूवमेंट करना स्टार्ट करती है तो वहां पे फास्ट, बहुत फास्ट मूवमेंट हम लोग को देखने को मिलता है, ठीक है। तो मोस्टली टाइम पे मैं उस ट्रेडिंग एरिया के अंदर ट्रेड करना प्रीफर करता हूँ जहाँ पे प्राइस के अंदर मूवमेंट फास्ट हो, ठीक है। मैं और आपको दिखाता हूँ, कुछ एग्जाम्पल और दिखाता हूँ आपको। तो यहाँ जब हम लोग थे, यहाँ पे अगर आप लोग देखोगे तो RSI की वैल्यू कितनी देखने को मिल रही है, अराउंड 40 के आसपास में, ठीक है। और 40 से 60 तक का जो ये मूवमेंट देखने को मिल रहा है हम लोग को इस कैंडल पे एग्जैक्ट, ठीक है, 671 पॉइंट का हम लोग को यहाँ पे मूवमेंट देखने को मिल रहा है। फिर से हम लोग देखते हैं, लेकिन टाइम कितना लिया वो चीज भी आप एक बार काउंट कर लीजिए, 1 2 3 4 5 6 7 8 9, 9 ट्रेडिंग सेशन के अंदर इसने 670 पॉइंट का मूवमेंट दिया। अभी हम लोग बात करते हैं 60 टू 70 के बीच में क्या प्राइस मूवमेंट हुआ। अगर यहाँ पर आप RSI की वैल्यू देखोगे तो अराउंड 60 के आसपास RSI की वैल्यू चल रही है, और यहाँ तक आते आते RSI की वैल्यू हो गई है 74 के आसपास। तो सपोज हम लोगों ने यहीं पे क्लोज किया हमारा ट्रेड, ठीक है। या फिर अगर हम लोग थोड़ा सा और ले लेते हैं 75 तक भी अगर हम लोग ले लेते हैं तो हमको टाइम देखना है कि कितने टाइम के अंदर ये मूवमेंट हुआ, ठीक है। तो मैंने अगर यहाँ पर अगर मैं इसे काउंट करता हूँ तो ये पे कितने पॉइंट हमको मिल रहे हैं, 650 पॉइंट, और टाइम कितना लगा यहाँ पे, 1 2 3 4 5 6 दिन का टाइम लगा है। तो जहाँ पे 9 दिन का टाइम लग रहा था वहीं पर अभी जब RSI की वैल्यू ऊपर आ चुकी है तो प्राइस के अंदर बहुत फास्ट मूवमेंट आ रहा है। तो ये वीडियो जस्ट यही आपको बताने का था कि हम लोग मोस्टली टाइम पे क्या करते हैं, जब RSI का वैल्यू ऊपर की तरफ जाता है तो हम लोग ये चीज समझ नहीं पाते कि प्राइस के अंदर मूवमेंट इतना फास्ट क्यों आ रहा है, ठीक है। एक्चुअल में होता है क्या, जब RSI की वैल्यू ऊपर की तरफ होती है तो प्राइस में मूवमेंट फास्ट होना स्टार्ट हो जाता है।
और हम लोग वहीं पर गलती करते हैं और हम लोग वहीं पर प्रॉफिट बुक कर लेते हैं। तो मैक्सिमम टाइम पे हम लोग हमारी क्लास में भी हमारे क्लाइंट को यही सिखाते हैं कि 80 के आसपास में बड़े टाइम फ्रेम की अगर बात करें हम लोग 15 मिनट, तो अगर हम लोग बात करें और हम लोग हमारे क्लाइंट्स को भी यही सिखाते हैं 80 के आसपास में जब प्राइस आएगा तो हम लोगों को वहां पर बाय नहीं करना है, लेकिन 60 टू 80 का जो प्राइस मूवमेंट है ना उसको हम लोग को मिस नहीं करना है, ठीक है। आप अगर मोस्टली टाइम पे देखोगे तो हम लोग जो भी ट्रेड आप लोग को सजेस्ट करते हैं टेलीग्राम चैनल पे जितने भी ट्रेड हम लोग सजेस्ट करते हैं उसमें इतना फास्ट मूवमेंट जो आता है ना वहां पर ये चीज हम लोग बहुत क्लोजली वॉच करते हैं। सो गाइस आई होप आप लोग को ये वीडियो देख के बहुत अच्छा लगा होगा और आपको RSI के ऊपर ट्रेड करने का एक नया नजरिया देखने को मिला होगा। गाइस अगर आप लोग चाहते हो कि इसी टाइप के हम लोग वीडियोस लेके आते रहे आप लोग के लिए, प्लीज लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा हमारे चैनल को। Thank you very much. आज के लिए इतना ही। प्लीज गाइस लाइक जरूर कीजिए, सब्सक्राइब जरूर कीजिए और कमेंट करके मुझे बताइए अगर आप लोगों को इसके बारे में पहले पता था या नहीं पता था। Thank you very much guys, thank you.